नमस्कार दोस्तों, जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे। अब आज की जो वीडियो है उसमें हम मीन राशिफल की बात करेंगे कि जुलाई 2024 मीन राशि वालों के लिए कैसा रहने वाला है। हालांकि जुलाई महीने में सूर्य, मंगल, सूर्य और बुध जैसे बड़े-बड़े ग्रह राशि परिवर्तन करेंगे। वहीं 29 जून को शनि भी बकरी हो रहे हैं। इसका सभी राशियों पर असर भी पड़ेगा। अब मीन राशि पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा ये आप इस वीडियो में जान सकते हैं। साथ ही जानेंगे कुछ उपाय भी और कुछ रंग और नंबर भी होंगे जो आपके लिए बेहतरीन साबित होंगे। अगर कुछ कठिनाइयाँ आती हैं तो आप इनका प्रयोग ज़रूर करें। वीडियो पहली बार अगर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ ही लाइक भी करते जाएं और दोस्तों के साथ शेयर भी करें। अब ज़्यादा देर ना करते हुए हम मीन राशि वालों के अगर पारिवारिक जीवन की बात कर लें तो मीन राशि वालों के लिए जुलाई में ये महीना परिवार में नई खुशियां लेकर आएगा और सभी सदस्य एक दूसरे के लिए इमोशनल रहेंगे। आपका अपने भाई बहनों के प्रति प्रेम और बढ़ेगा। इस समय आप कुछ स्पेशल करने का प्रयास भी करेंगे। माता पिता आपसे प्रसन्न रहेंगे और उनका आशीर्वाद आप पर बना रहेगा। घर में किसी सगे संबंधी के विवाह के योग भी बन रहे हैं। अगर आपकी कोई पुरानी ज़मीन पड़ी हुई है तो उसको बेचने का इरादा भी आप इस महीने कर सकते हैं। अब जुलाई के महीने में आपके बिजनेस और जॉब की बात कर लें तो इस महीने व्यापारियों को थोड़ा सचेत रहने की ज़रूरत होगी। इस टाइम पर विरोधी आपको नुकसान पहुंचा सकते हैं। दूसरे व्यापारी भी चुनौती देंगे और व्यापार को अप्रत्यक्ष रूप से आपको प्रभावित करेंगे। ऐसे में बुद्धि और संयम से काम लें, झगड़ों से बचें। सरकारी जो जॉब कर रहे हैं उन लोगों को कलीग्स का साथ मिलेगा। प्राइवेट जॉब करने वालों को मन आपके काम में कम लगेगा। हालांकि ऑफिस में आपको चुनौतियां भी मिल सकती हैं, लेकिन इस टाइम आपको खुद पर नियंत्रण रखना होगा। अब जुलाई के महीने में हम मीन राशि के शिक्षा और करियर की बात कर लें तो जो लोग स्कूल में पढ़ रहे हैं उन लोगों के जो उनके दोस्त हैं, उनके, उनका साथ आपको मिलने वाला है। ऐसे ऐसे स्टूडेंट अपनी पढ़ाई में ध्यान भी लगाएंगे और जो हायर स्टडी कर रहे हैं उन स्टूडेंट का ध्यान नई चीज़ों को सीखने में लगेगा। ऐसे में अपनी रुचि के अनुसार आपको सब्जेक्ट चुनने की तरफ ध्यान देना होगा। जो स्टूडेंट गवर्नमेंट एग्ज़ाम की तैयारियों में लगे हुए हैं वो अपने जीवन के नए आयाम भी स्थापित करेंगे और खुद का लक्ष्य भी निर्धारित करेंगे, जो कि फ्यूचर में आपके बहुत काम आने वाला है। आपकी लव लाइफ की बात कर लें तो जो लोग शादीशुदा हैं उनके लिए जुलाई आनंददायक रहेगा और उन्हें अपने लाइफ पार्टनर से कोई अच्छा गिफ्ट भी मिलेगा। दोनों को एक दूसरे की चिंता भी लगी रहेगी और फ्यूचर को लेकर आप योजनाएं भी बनाएंगे। लव लाइफ में रह रहे लोगों को अपने पार्टनर के साथ यादगार अनुभव भी आप बिताएंगे। जो शादी की प्रतीक्षा कर रहे हैं उन्हें जुलाई में अच्छा प्रस्ताव मिल सकता है। ऐसे में किसी भी निर्णय को लेने से पहले उस पर अच्छे से विचार ज़रूर कर लें। अब मीन राशिफल में आपके हेल्थ लाइफ की बात अगर कर लें तो मीन राशिफल आपके हेल्थ के लिए ये महीना आपको पेट से संबंधित कुछ बीमारियां हो सकती हैं जो कि जल्दी ठीक भी हो जाएंगी। फिजिकल रूप से आपको कोई गंभीर बीमारी नहीं होगी, कोई समस्या नहीं होगी, लेकिन जो अस्थमा वाले हैं उनको अपना ध्यान रखना चाहिए। मानसिक रूप से आप एकदम स्वस्थ रहेंगे। अब मीन राशि के लिए इस महीने लकी नंबर और लकी कलर की बात करें तो जुलाई के महीने में आपके लिए जो ब्राउन कलर होगा वो शुभ रहेगा और एक नंबर आपके लिए भाग्यशाली साबित होगा। इसलिए इन दोनों चीज़ों पर अगर आप ध्यान रखेंगे तो ये महीना आपके लिए बेहतरीन साबित होगा। तो दोस्तों, ये था एक एक पूरा मीन राशि के लिए जुलाई के महीने का विस्तार से आपका राशिफल। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो लाइक करें, कमेंट करें। अब मिलेंगे अगली नई वीडियो में, तब तक जय श्री राधे, जय श्री कृष्णा, हर हर महादेव।